मेरे हाँ रुदय से बहुत बहुत स्वागत है मैंने जिस उमंग से आपको पैरिस के लिए बिदाई दी थी उतने ही उमंग से वैं आज आपका फिर से स्वागत कर रहा हूँ और इसका कारण ये नहीं है कि कोई मिडल का टेली कितना हुआ उसका कारण ये होता है कि विश्व भारत के खिलाडियों की तारीब कर रहा है उनके होसले, उनके डिसिप्लीन, उनके बिहेवियर मेरे कानों पर सब जगा से बाते आती है और ये सुनता हूँ तो बड़ा गर्व होता है मेरे देश के खेलाड़ी मेरे देश के लिए ही खेलते हैं मेरे देश के नाम को रती भर भी खरो जा जाए मेरा देश का एक भी खेलाड़ी नहीं चाहता है और यहीं हमारी सबसे बड़ी पूंजी है और उसके लिए ये पूरी टीम बहुत बहुत बढ़ाई के पात्र है साथियों आप सबने पूरी दुनिया में भारत की तिरंगे की स्थान बढ़ा करके देश वापस लोटना और मेरे निवास पर आपका स्वागत करने का मुझे अवसर मिलना मैं इसे मेरा अपना गवरों मानता हूँ और पेरिस जाने से पहले जो जाते हूं उनको भी पता होता है कि हमें अपना बेश्ट देना है और मैंने हमेशा यही कहा है सबको कि आपको अपना बेश्ट देना है और अपने दिया है दूसरी बाद है हमारे खिलाडी उमर में बहुत छोटे है और अभी से ही अनुभों मिला है तो आगे हमारे पाँस एक लंबवी समय है अधिक एचिव करने का और वो आप जुरू करेंगे इस अनुभों का लाब देश को मिलेगा साजय पहरे एक ऑलिम्पिक्स भारत के लिए कई माइनों में आइतिहास सिक रहा है इस ऑलिम्पिक्स में देश के लिए जो रेकर्स बने वो देश के कोटी-कोटी नवजवानों को प्रेणा देंगे आप देखिए ऑलिम्पिक्स के करीब सवास सौल साल के इतिहास में ये मनु हमारी पहली बेटी ऐसी है जिसने भारती खिलाडी की रुप में इंडिविजियल इवेंट में दो मेडल जीते हैं हमारा नीदच पहला ऐसा भारती खिलाडी है जिन्होंने इंडिविजियल इवेंट में गोल और सिल्वर जीते हैं ओकी में भारत ने बावन साल बाद लगातार दो बाव मेडल जीते हैं अमन ने केवल 21 साल की उमर में मेडल जीत करके देश को बिलकुल इतना प्रसंद कर दिया है और अमन के जीवन के विशे माद देश जानने लगा है तो उनको लग रहा है कि भाई व्यक्ति के जीवन की कठिनाईयों से भी इंसान अपनी आत्रा को सपन को संकल्ब को सिद्ध कर सकता है कठिनाईय अपने अपनी जगा पर रह जाती है और मने करके दिखाया है विनेश पहली ऐसी भारतिय बनी जो कुस्ति में फाइनल तक पहुँची ये भी हमारे लिए बड़ा गरों का विशे है ऑलिम्पिक्स में साथ सुटिंग इवेंट्स में इंडियन शूटर्स फाइनल्स में पहुँचे और ये भी पहली बार हुआ है इसी तरह तिरंदाजी मैं धीरज और अंकीता पज़क के लिए खेलने वाले पहले भारतिय तिरंदाजी बने और लक्ष हमारा लक्ष सेंड आपके मैचने तो पूरे देश का जोज बढ़ा दिया है हमारे लक्ष्वी ओलेंपिक में सेमी फाइनल तक पहुंचने वाले एक मात्र पूरुस बैंड मिंटन खेलाडी बने हैं हमारे अमिनाज शाबले इसने स्टिपल चेज के फाइनल में क्वालिफाई किया इस फॉर्मेट में ये भी फरस्ट नहीं रहा साथियों हमारे ज्यादातर मेडलिस्ट जैसा मैंने का आपने ट्रेंटीज में हैं बहुत छोटी आउक हैं आप सभी बहुत हुआ है आपके पास बहुत समय है बहुत उजजा है और ये भी सही है कि टोक्यों के और पैरिस के बीच में नॉर्मली चार साल का समय रहता है इस बार तीन साल का ही समय था तो हो सकता है आपको एक साल और अगर मिला होता प्रक्टिस का तो शायद आप और नई कमाल करके दिखा देती है अभी लंबी केरियर में आप कई बड़े टुर्णामट खेलेंगे खेलना बंदने करना चाहिए गुरू करना भी नहीं एक भी मैच छोड़नी नहीं चाहिए ये युवादल इस बात का प्रमाण है कि स्पोर्ट में भारत का भविष्य कितना उज्वल रहने वाला है मुझे विश्वाद है पैरिस ऑलिम्पिक्स भारतिय स्पोर्ट की इस उडान के लिए एक लॉंच पैट साबित होने वाला है ये टर्निंग पॉइंट है हमारा उसके बाद विजय ही विजय है दोस्तों हम रुकने वाले नहीं है ताकि आज भारत अपने हां वर्ल क्लास प लवलप करने की प्रास्पित्ता दे रहा है ग्रांट तुर्ट से आने वाले खिलाडियों को उनको तराशना उनको तराशना यह बहुत जरूरी है हमने गाउं गाउं शहर शहर से युवा प्रतिभावों को आगे बढ़ाने के लिए खेलों इंडिया मुहीं शुरूपी है और मुझे खुशी है कि खेलों इंडिया से निकले 28 खिलाडी इस ओलेंपिक समू का हिस्सा बढ़े है। चीब भरके जीतना यह एक बहुत बड़ा एहम हिंदुस्तान का कारकम बन चुका है। कि मैं इसको मैं मानता हूं मैं खेलों इंडिया को और तबज्जु देनी और ताकत देनी है। उसी में से हमें अच्छे नए आपकी तरह ही खेलों इंडिया एटलेट्स की एक बड़ी फोच देश के लिए तयार हो रही है। हमारे खिलाडियों को सुविधाओं और समसाधनों की कमी न पड़े। ट्रेनिंग में दिक्कत न आये। इसके लिए बजेट भी लगातार बढ़ाया जा रहा है। सबको पता हैं कि किसी भी खिलाड़ी के लिए जादा से जादा कंपूटिशन में हिस्सा लेना कितना आवश्यक है। मुझे संतोज हैं कि आलिम्पिक्स से के पहले आपको अनेकों इंटरनेशनल कंपूटिशन का एक्सपोजर मिला है। इतने सारे कोच और एक्सपर्ट्स जाहित उपकरण और कोचिंग सब पर इतनी बारिकी से ध्यान वर्ल क्लास फसिलिटी देने का प्रयास इस तरह की जुविधाओं के बारे में हमारे यहां पहले सोचा नहीं जाता था। खेलाड़ी अपने नशीब पर मेहनद करता था देश के लिए कुछ करके आता था। लेकिन आप पूरी इकोसिस्टिम बनी है। यह केवल स्पॉर्ट्स में देश की नीतियों का बडलावा इतना ही नहीं है। यह उस भरोसे का प्रतिक भी हैं जो देश अब अपनी युवा पीजी पर बहुत जादा भरोसा करता है उसकी अभिव्यक्ति है। आप योओं आप सब देश की युवाओं के लिए बहुत बड़ी प्रेणा है। मैं मानता हूँ आप मैंसे हर किसी के बारे में देश को देश की युवाओं को जादा से जादा जानना चाहिए। यहाँ भी मेरी इच्छा है कि मैं हर किसी का नाम लेकर उसकी चर्चा करूँ। विशे स्कार हुमारी बेटियों पिछली बार की तरह इस बार भी बेटियों ने ही अलेंपिक में भारत की जीत का स्रीगनेश किया है मनु को जीत तरह पिछली बार तक्नीकी कारून ची निराश होना पड़ा था फिर उन्होंने जो वापस ही की, अंकिता ने जीस तरह सीजन का अपना सर्य और सेश प्रदशन किया, मनिका बत्रा और स्रीजा अकुला ने भी सबका ध्यान खीचा है, इसी तरह बाकी खिलाडी भी रहें, खास कर नीरद ने अपनी लगन और अनुशासन में जीस तरह कंसिस् स्वपनिल ने कठिनायों को पार कर जीस तरह मेडल जीता है, होकी में हमारे सर्पन साब उनके टीम ने दिखा दिया कि भारत की ताकत क्या है, पियार स्रीजेस ने ये बता दिया, कि तो बाल क्यों है, जो मेडल जीता, या जो एक पॉइंट, या कुछ सेकंड से चूका, उ सबने एक ही संकल पर दोराया, ये सिलसला गोर्ड से पहले नहीं रुकेगा, मैं मानता हूं इससे देश के विवाओं को बहुत तुछ सिखने को मिलेगा, साथियों हमारा भारत ट्वेंटी, थर्टी, सिख्स, अलिम्पिक्स की मेजबानी हासिल करने के लिए तैयारी कर रह है, बना जी, वहाँ भी लाल के लिए से भी बोला है, हम पूरी तैयारी कर रहे हैं, ऐसे में कई ऐसे एसलिट्स, जो पिछले ऑलिम्पिक्स में भी खेल चुके हैं, उनके इनपूट बहुत महत्पपों है, आपने वहाँ बहुत कुछ अबसर्व किया होगा, बहुत कुछ स्पॉर्स मैनेजमेंट से लेकर, इमेंट मैनेजमेंट तक, आपने अनुभव, अपने अब्जिर्वेशन्स, हमने इसको लिख दे कर रखना चाहिए, वो सरकार को साजा करना चाहिए, तागि हमें 20-30 सिख की तैयारी में, जो छोटी-छोटी बारिक चीज़े खिलाडी द करके आता है, उससे और जो कमी नजर आती है, वो भी हमें 36 के तैयारी के लिए काम आएगे, तो एक प्रकार से आप मेरी 36 की टीम के फोजी है, आप सबको मेरी मदद करनी है, ताकि हम 20-30 सिख में दुनिया में अब तक न हुआ हो, ऐसा ओलेंपिक करकर के, बैजमानी करकर द चाहूंगा कि खेल मंत्रा इसके लिए एक ड्राप बनाए और सभी खिलाडियों से उनके डीटेल में फीडबैक लें, उनके सुझाव लें, तो हम जुरूर तैयारी अच्छी तरह कर पाएंगे, साथ यह भारते स्पोर्ट में और कैसे इंप्रमेंट हो सकता है, इससे आइ लोगों के इंपूट बहुत जरूरी है, आपके आइडिया बहुत जरूरी है, आप पर भविश के खिलाडियों को मोटिवेट करने, उन्हें आगे बढ़ाने का भिदाई तो है, और लोग तैयार होने चाहिए, आगे बढ़ने चाहिए, आप सोशल मीडिया स्पेसेज पर युवाओं से जूड सकते हैं, जूडते भी हैं, करते भी हैं, बाद से उनको प्रेजित करें, खेल मंत्रा लव और दूसरी संस्ताय भी इस तरह से इंट्रेक्शन सेशन आयुजित करवा सकती हैं, अलग-अलग गुरूप के लोगों के साथ, तो ये लोग अपना अनुभ इसे ही जाने दू, तो फिर बात अधूरी रह जाएगी, और इसलिए मैं तो कुछन कुछ आपके जिम्मे काम छोड़ने ही वाला हूँ, और पहले भी जब भी मैंने आपको कुछ कहा है, आपने जुरूप को पूरा करने का प्यास किया है, तेकि जो साथी टोक्यो अलेंप भी हुआ है, आज देश परियावरण की रक्षा के लिए एक पैड मा के नाम अभ्याद चला रहा है, मैं आप सबसे कहूंगा आप भी उससे जुड़े, अपनी मा को लेकर के एक पैड लगाईए, पैर इसको भी आतीजिए और पैड लगाईए, अगर मा नहीं है, तो मा की तस्वीर लेकर के खड़े रही हो, पैड लगाईए, आप ऐसे जादा तर खेलाड़ी, गाउं की पृष्ट भूमी से हैं, सामान्य परिवार की पिश्ट भूमी से हैं, आपने पैरिस में भी देखा है, और इस बार के पैरिस के उलिम्पिक की विश्टत आती, कर रहे थे, उन्होंने एन्वार्मेंट फ्रेंड़ी सारा वहाँ पर एकोसिस्टिम डेवलोग किया था, आप भी अपने गाउं जाए तो वहाँ के लोगों को नेचरल फार्मिंग, प्राकृतिक खेती, केमिकल फ्री खेती, हमारी धरती माता की विरक्षां को करनी है, ये बात उनको बताईए, और इन सब के साथ दूसरे नवजवान सात्यों को पॉट्स के जुड़ने के लिए, फिटनेस के लिए, उनको प्रेरिज करना चीए, फिटनेस के तरफ आप ये उनको गाइड कर सकते हैं, और मैं मानता हूं कि इससे बहुत बड़ा लाग होगा, सात् प्रतिभाओं की सफलता से और ज्यादा खुबसुरत बनने वाली है, इसी कामना के साथ मेरी फिर से एक बार, आप सब को बहुत बहुत सुब कामना हैं, मेरे लिए आप सब एचीवर हैं, आप में से कोई असा नहीं है जिसने कोई एचीव नहीं किया है, और जब मेरे देश से ऐसे नवजमान को एचीव करके आते हैं तो उसी के भरो से देश भी एचीव करने के तेहरी कर लेता है, बहुत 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 बदाई, बहुत बहुत शुक्तामना हैं दोस्तों सबसे बहुत चोटी अचली भी हमारी 14 वाली एली पार कंटिजन उस दिन मेरा परिचे हुआ था आपकी एक फेमस रेसिपी है ड्रम स्टिक्स की जी वो काफी पेमस हुई है वाँ सब के साथ बात करते हैं तो हम विटमिन सी रिच खेलाती हो सब को सब को रेकमेंट हरते हैं क्या आल है काशिगा, सच मुझ मैं